Aapano aangan देखने वाले सारे भाई बहना ने घना घना राम राम सा। तो आ, आजकल बहुत ज़्यादा तो गर्मी पड़े और गर्मी के बाद में मौसम भी बहुत जल्दी चेंज हो जाए, कदे गर्म और कदे ठंडो। तो यहाँ के मौसम के मायने भी स्वास्थ्य की बहुत ज़रूरी ध्यान रखनी है। तो आज मैं मेरे आंगन का मैंने यहाँ की रेसिपी लाई हूँ, बहुत ही सरल है और बहुत ही सस्ती और घर के अंदर जितो भी सामान है भी के अनुसार। हलवो तो थे कई प्रकार को खाए, पर आज नए तरीके में हलवो बनाए थान रेसिपी बताऊँ। लो देखो, मेरे किचन गार्डन के अंदर हूँ मैं एक पेठो ले हूँ, अपनी भाषा में इन पेठो बोला, बाकी कद्दू भी बोलने। तो लगभग वो ढाई किला का आसपास वजन हो उसके। तो इनमें हरो पेठो तोड़ के ले आए। बाकी की वो हलवो जी आप पकने के बाद में भी बनाओगा तो और ज़्यादा टेस्ट हो जाए, पर मैं कच्चा को ही इन बना के थान बता रही हूँ। तो ये कद्दू ने एक बीच की काट के और देख लियो कि भाई क्या किसोक निकले है, कहीं से अंदर कोई और है। तो देखो थे थोड़ो सो टाइट है, काटने में छीलने में थोड़ो सो हार्ड हुआ है पेठे को, तो बहुत ही बढ़िया निकल के तैयार हुए। मैं एक एक कली कली की काट काट के अलग अलग कर दी, सारी कलियां ने काट के और इन छील ली। छीलने में भी थोड़ा सो हार्ड है तो हाथ की भी ध्यान रखनी पड़े। और की बजाय जिया लौकी की और की बजाय कद्दू बहुत हार्ड हुआ है। तो छील के सारी एकदम तैयार कर ली और साफ पानी में इन्हें धो ली, कोई मिट्टी और नहीं लाग जाए ये खातर धो के। और एक ग्रेटर लिए हैं या छोटा टुकड़ा में भी काट के कर सको, पर मैं ग्रेटर परात लेके ग्रेटर हूँ ग्रेट करांगा। जी हाँ इच्छा है बारीक काटना ग्रेट करना है तो बारीक काट लो, और मीडियम साइज में करना है तो मीडियम साइज इन्हें कद्दूकस कर लियो। शायद पेठे को हलवो बहुत कम लोग पसंद करें। एक बार जे थे बना लोगा और खाओगा ना जी, बाद में थे हर बार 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 मार्केट में भी पक्को पेठो लेने की सोचोगा या घर भी किचन गार्डन में लगाने की सोचोगा, इतो बढ़िया हलवो बन के तैयार होएगो। तो मैं सारो कद्दूकस कर लिए हैं।
कद्दूकस करके और इको जो ग्रेटर है बिन सारी कोई की लाग रहा वो भी पूंछ लियो और साफ़ कर लिए। अब मैं एक मोटा तल की कढ़ाई बड्डी ली है, क्यों मैंने ढाई किलो के आसपास है तो मैं बड्डी कढ़ाई लेके एक चमचो घी जमेड़ो डालिए। तो ये एक चमचा घी के अंदर सारो हलवो बना के थोड़ा सा घी में और थोड़ा सा ही दूध के अंदर देखियो थे आगे जहाँ देखता जाऊँगा कि एक चम्मच घी के अंदर ढाई किला कद्दूकस करेड़ो जो पेठो है वो लिए है, वो बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो जाएगो। एक बार थोड़ो सो की है कि जितो सॉफ्ट नहीं होगो गर्म होके इतना थोड़ो सो घुमाने में भी हार्ड हुआ है, हार्ड रहा है, क्यों कढ़ाई बड़ी है फिर भी की है कि कद्दूकस करने के बाद में वो भी खूब बढ़ जाए। तो दो मिनट के लिए मीडियम गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और दो मिनट के लिए इन थोड़ा गर्म हो जाएगा तो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। धीरे धीरे इन घुमा के एकदम मिक्स कर लियो घी और कद्दूकस कर दो पेठो। ये तरीकों मिलाता रही हूँ। और पेठा के अंदर कोई घणो ज़्यादा पानी को नहीं है, बिल्कुल ही एकदम टाइट टाइट है पेठो है। तो अब जो हलवो है वो थोड़ो सॉफ्ट हो गयो है और सॉफ्ट होने के बाद में कढ़ाई के अंदर पूरा फिक्स आवा लाग्यो। जहाँ अब कढ़ाई में की है निकलने को और डर कौन रहे, तो हलवो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीका मिलके तैयार हो गयो। अब मैं फुल क्रीम को दूध है, जी हाँ दो किलो दूध ले आया, अभी को ऊपर की मलाई है बाहर निकाल ली, जो ऊपर को दूध हो है गाडो गाडो सो, वो मैं एक 500 ग्राम की बाउल है इन भर के और ये हलवा के अंदर डाल दियो। नहीं कि मैंने एक किलो दो किलो दूध डालना है, सिर्फ 500 ग्राम, एक चम्मच घी, 500 ग्राम है दूध, और वो मिलके भी एकदम बढ़िया तरीका में तैयार हो गया है। पाँच सात मिनट इन और पकाना पड़ेगा। चीनी आप आपके स्वाद के अनुसार है, मैं तो बहुत कम चीनी डाली है, अब मैंने ढाई सौ ग्राम चीनी डाली है, लगभग ये के 500 ग्राम चीनी डाल सको, बा थारे स्वाद के अनुसार चीनी कम और ज़्यादा बढ़ा घटा भी सको। और एक चुटकी फ्रूट कलर है वो मैं के अंदर डाल के को कलर चेंज करने के लिए डालिए। एक चम्मच इलायची पाउडर डाल दियो, नारियल बुरादो भी डाल दियो और थोड़ा बादाम कतरन भी डाल दिए। कुछ ही के अंदर डाल दिए, कुछ बाद में डाला। सारो सामान बनने के बाद में, डालने के बाद में हलवो कढ़ाई ने बिल्कुल एकदम छोड़ना शुरू कर दिया है, ना नीचे चिपके ना और, और इको कलर भी चेंज हो गया। अब देख लो कट्ठे भी कढ़ाई के टच को नहीं है, परफेक्ट तरीका बन के तैयार हो गया और खुशबू भी की आवनी शुरू हो गई है। जहाँ स्टार्ट में अपन डाला भी टाइम एक की है, कढ़ाई फुल भरेड़ी और अब थोड़ो सो बन के तैयार हो गए। तो एक बाउल के अंदर मैं बनेड़ो हलवो परोस रही हूँ। और थाने मारो वीडियो शौक लगे हो या पेठे को कद्दू को हलवो थाने बनाने की रेसिपी किसी की लगी बात है माने कमेंट के द्वारा ज़रूर बताओगा। और थे बना के खा के फिर भी माने ज़रूर थे यहाँ सूचना दो भाई कद्दू को हलवो बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुए। और वीडियो अच्छो लगे हुआ है तो लाइक और शेयर करोगा, नया हो तो सब्सक्राइब करोगा। अल्लो जी अब मैं थारों करा राम राम, फिर मिला आगे दूसरे।